धन संपत्ति का मनोविज्ञान, यानी कि the psychology of money की हिंदी ऑडियो बुक, जिसे लिखा है morgan housel ने। दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। प्रस्तावना, पृथ्वी पर सबसे बड़ा प्रदर्शन। मैंने अपने कॉलेज के वर्ष लॉस एंजलिस के एक बढ़िया होटल में सेवक के रूप में बताए। वहाँ एक तकनीकी कार्यकारी अतिथि के रूप में अक्सर आया करता था। वो काफ़ी प्रतिभावान था। उसने लगभग 20 वर्ष से कुछ ही अधिक आयु में वाईफाई का एक मुख्य घटक डिज़ाइन कर पेटेंट किया था। वो कई कंपनियाँ शुरू करके बेच चुका था और बेतहाशा कामयाब था। धन संपत्ति के साथ उसका जो संबंध था, उसे मैं असुरक्षा और बचकानी मूर्खता का मेल कहूँगा। वो सौ डॉलर के कई नोटों की कई इंच मोटी गड्डी साथ लेकर घूमता था, जिसे वो हर किसी को दिखाता था, फिर चाहे वह देखना चाहते हों या नहीं। वो बिना किसी संदर्भ के अपनी धन संपदा को खुलकर डींग मारता, खासकर जब वो नशे में धुत होता। एक दिन उसने मेरे एक सहकर्मी को कई हज़ार डॉलर की रकम दी और कहा, गली में जो जवाहरात की दुकान है वहाँ जाओ और एक हज़ार डॉलर के कुछ सिक्के सोने के लेकर आओ। एक घंटे बाद हाथ में सोने के सिक्के लिए वो कार्यकारी और उसके दोस्त डॉक के चारों तरफ इकट्ठा हो गए, जो प्रशांत महासागर के था। फिर उन्होंने उन सिक्कों को पानी में फेंकना शुरू कर दिया। वे उन सिक्कों को कंकरों की तरह उछालते और फिर किसी का सिक्का सबसे दूर गया इस बात पर बहस करते और ठहाके मारकर हंसते, सिर्फ मनोरंजन के लिए। कुछ दिनों बाद उसने होटल के रेस्टोरेंट में एक लैंप तोड़ दिया। एक मैनेजर ने उससे कहा कि वह डॉलर पाँच सौ का लैंप था, उसे उसकी भरपाई करनी होगी। तुम्हें पाँच सौ डॉलर चाहिए? कार्यकारी ने अविश्वासपूर्वक पूछा और जेब से नोटों की एक गड्डी निकालकर मैनेजर को देते हुए कहा, ये रहे पाँच हज़ार डॉलर, अब मेरे सामने से दफा हो जाओ और फिर कभी दोबारा इस तरह की मेरी बेइज्जती मत करना। आप सोच रहे होंगे कि आखिर इस तरह का व्यवहार कब तक चल सकता था, और इसका जवाब है ज़्यादा दिन नहीं। कई वर्षों बाद मुझे पता चला कि वो दिवालिया हो गया। इस किताब का आधार ये है कि धन संपत्ति के मामलों में आप कितना अच्छा प्रबंधन करते हैं, ये इस पर कम निर्भर करता है कि आप कितने होशियार हैं और इस पर ज़्यादा कि आपका व्यवहार कैसा है। और व्यवहार सिखाना कठिन कार्य है, उन्हें भी जो वास्तव में होशियार हैं। एक प्रतिभाशाली व्यक्ति जो अपनी भावनाओं का नियंत्रण खो दे, एक वित्तीय आपदा हो सकता है। इसका विपरीत भी उतना ही सत्य है। सामान्य व्यक्ति जिन्हें वित्तीय ज्ञान नहीं है, धनी हो सकते हैं अगर उनके पास कुछ ऐसे व्यवहारिक कौशल हों जिनके लिए बुद्धिमत्ता की औपचारिक युक्तियों की आवश्यकता नहीं होती। मेरी पसंदीदा विकिपीडिया प्रविष्टि आरंभ होती है। रोनाल्ड जेम्स रीड एक अमेरिकी जनहितैषी, निवेशक, जैनिटर और गैस स्टेशन परिसर थे।
रोनाल्ड रीड का जन्म ग्रामीण वर्मोंट में हुआ। वे अपने परिवार से हाई स्कूल पास करने वाले पहले सदस्य थे। ये इसलिए भी और प्रभावशाली है कि वे प्रतिदिन रास्ते में अन्य लोगों से लिफ्ट लेकर कैंपस जाया करते थे। जो रोनाल्ड रीड को जानते थे, उनके जीवन के बारे में बताने योग्य ज़्यादा कुछ नहीं था। उनका जीवन इतना सामान्य था जितना किसी का हो सकता है। रीड ने 25 वर्षों तक एक गैस स्टेशन में कारों की मरम्मत की और 17 वर्षों तक जेसी पेने में फर्श पर झाड़ू लगाई। 38 वर्ष की आयु में उन्होंने 12,000 डॉलर में एक दो बेडरूम वाला घर खरीदा और अपना पूरा जीवन वहीं बिताया। 50 वर्ष की आयु में वे विधुर हो गए और उन्होंने फिर दोबारा विवाह नहीं किया। उनके एक मित्र का कहना है कि उनका खास शौक ईंधन की लकड़ी काटना था। वर्ष 2014 में बानवे वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया और तब जाकर इस विनीत ग्रामीण जनिटर ने सुर्खियां रची। 2014 में अट्ठाईस लाख तेरह हजार पाँच सौ तीन अमेरिकी नागरिकों की मृत्यु हुई। इनमें से चार हजार से भी कम लोगों की शुद्ध संपत्ति उनकी मृत्यु के समय आठ मिलियन डॉलर थी। रोनाल्ड रीड उनमें से एक थे। अपनी वसीयत में पूर्व इस जेनिटर ने अपने सौतेले बच्चों के लिए दो मिलियन डॉलर और स्थानीय अस्पताल एवं पुस्तकालय के लिए छः मिलियन डॉलर छोड़े थे। जो रीड को जानते थे वे चकराए हुए थे। उनके पास इतना सारा पैसा आखिर कहाँ से आया? बाद में पता चला कि इसमें कोई भी रहस्य नहीं था। न तो उन्होंने कोई लॉटरी जीती थी और न ही उन्हें यह पैसा विरासत में मिला था। रीड ने जितना संभव था उनकी बचत की और वो पैसा ब्लू चिप स्टॉक में लगा दिया। फिर उन्होंने दशकों तक प्रतीक्षा की जब वो छोटी सी निवेश राशि बढ़कर आठ मिलियन डॉलर में बदल गई। बस इतना ही। और एक जेनिटर से जनहितैषी। रोनाल्ड रीड की मृत्यु के कुछ माह पहले रिचर्ड नाम का एक और व्यक्ति खबरों में था। रिचर्ड फुस्कोन वो सब कुछ था जो रोनाल्ड रीड नहीं था। हार्वर्ड से पढ़े इस मेरिल लिंच कार्यकारी के पास एमबीए की डिग्री थी और उसने वित्तीय व्यवसाय में इतनी सफलता प्राप्त की थी कि लगभग 40 की उम्र में ही उसे सेवानिवृत्त होकर एक जनहितैषी बन गया। पूर्व मेरिल सीईओ डेविड कोमास्की ने फुस्कॉन की व्यावसायिक कुशाग्रता, नेतृत्व क्षमता, उचित मूल्यांकन और व्यक्तिगत अखंडता की काफ़ी प्रशंसा की। क्रेन्स बिजनेस मैगजीन ने एक बार उसे सफल कारोबारियों की 40 अंडर 40 सूची में शामिल किया। लेकिन फिर ठीक सोने के सिक्के उछालने वाली तकनीकी कार्यकारी की तरह सब बिखर के रह गया। 2000 के पहले दशक के बीच फुस्कोन ने ग्रीनविच, कनेक्टिकट में एक 18,000 वर्ग फुट के घर का विस्तार करने के लिए जमकर ऋण लिया।
और इसमें 11 गुसलखाने, दो एलिवेटर, दो स्विमिंग पूल और सात गैराज थे और इस घर के रखरखाव का मासिक खर्च नब्बे हज़ार डॉलर से भी अधिक था। और फिर 2008 का वित्तीय संकट आ पड़ा। इस संकट ने वस्तुतः सभी की आर्थिक स्थिति को चोट पहुंचाई। इसने फुस्कोन को प्रत्यक्ष रूप से मिट्टी में मिलाकर रख दिया। अत्यधिक ऋण और अनकदी परिसंपत्ति ने उसे दिवालिया बना छोड़ा। फिलहाल मेरी कोई आमदनी नहीं है, उसने 2008 में कथित तौर पर एक दिवालियापन न्यायाधीश को बताया। पहले उसका पाम बीच वाला घर कब्जा लिया गया। 2014 में ग्रीनविच मेंशन की बारी थी। अपनी संपत्ति में देने से पाँच महीने पहले रिचार्ड फुस्कोन का घर, जहां अतिथि घर के अंदर के स्विमिंग पूल के ऊपर आर पार नज़ारे वाले आवरण पर खाने और नृत्य के रोमांच का स्मरण करते थे, उसे इंश्योरेंस कंपनी द्वारा अनुमानित लागत से पिचहत्तर प्रतिशत कम की राशि में नीलाम कर दिया गया। रोनाल्ड रीड धैर्यवान थे और रिचार्ड फुस्कोन लालची, और बस इतना काफ़ी था दोनों के बीच की शिक्षा और अनुभव के विशाल अंतर को ग्रस्त करने के लिए। यहाँ सीख रोनाल्ड की तरह ज़्यादा या रिचार्ड की तरह कम बनने की नहीं है। हालांकि ये भी कोई बुरी सलाह नहीं है। इन कहानियों की दिलचस्प बात यह है कि वित्त के संबंध में ये कितनी अनोखी है। ऐसा कौन सा दूसरा उद्योग है जिसमें वह ऐसा व्यक्ति जो किसी कॉलेज की डिग्री, प्रशिक्षण, पृष्ठभूमि, औपचारिक अनुभव और संपर्कों के बिना किसी ऐसे को पछाड़ दे जिसके पास सर्वश्रेष्ठ शिक्षा, प्रशिक्षण और संपर्क हो। मैं ऐसा कोई और उद्योग नहीं सोच सकता। एक ऐसी कहानी की कल्पना करना जहां रोनाल्ड रीड किसी हार्वर्ड प्रशिक्षित सर्जन से बेहतर हृदय प्रत्यारोपण कर सके, ये बिल्कुल असंभव है। या फिर श्रेष्ठ प्रशिक्षित वास्तुकारों से बेहतर गगनचुंबी इमारतें बना सके। ऐसी भी कोई कहानी नहीं होगी जहां एक जैनिटर किसी विश्व के जाने माने परमाणु इंजीनियरों को मात दे सके। लेकिन निवेश के क्षेत्र में ऐसी कहानियां होती है। रोनाल्ड रीड के रिचार्ड फुस्कोन की सहवर्ती होने के दो स्पष्टीकरण हैं। पहला, वित्तीय परिणाम भाग्य द्वारा संचालित होते हैं और इसकी बुद्धिमत्ता एवं प्रयास से कोई संबंध नहीं होता। ये कुछ हद तक सच है और ये किताब इस पर विवरण की चर्चा करेगी। या दूसरा, कि वित्तीय सफलता कोई कठिन विज्ञान नहीं है, ये एक व्यवहारिक कौशल है जहां आप किस प्रकार व्यवहार करते हैं ये अधिक महत्वपूर्ण है, बजाय इसके कि आप जानते क्या हैं। मैं इस व्यवहारिक कौशल को धन संपत्ति का मनोविज्ञान कहता हूँ। इस किताब का उद्देश्य लघु कहानियों के द्वारा आपको ये विश्वास दिलाना है कि व्यवहारिक कौशल संपत्ति के तकनीकी पहलुओं से अधिक महत्वपूर्ण है। मैं ऐसा इस प्रकार करूंगा कि रीड के लेकर फुस्कोन और बीच में बाकी सब बेहतर वित्तीय निर्णय लेना सीख सकें।
और जैसा कि मैंने जाना है, ये व्यवहारिक कौशल काफ़ी अगोचर हैं। वित्त के मुख्य तौर पर गणित आधारित क्षेत्र के रूप में पढ़ाया जाता है, जहाँ पर किसी फॉर्मूले में डेटा डालते हैं और फॉर्मूला आपको ये बताता है कि आपको क्या करना है और ये मान लिया जाता है कि आप बस ये कर लेंगे। व्यक्तिगत वित्त में यह सच है, जहाँ आपको बताया जाता है कि आपके पास छः माह की आपातकालीन राशि और आय का दस प्रतिशत बचत के रूप में होना चाहिए। निवेश में यह सच है, जहाँ हमें ब्याज दर और मूल्यांकन के बीच पहले का सहसंबंध यथार्थ रूप से पता होता है और ये कॉरपोरेट वित्त में भी लागू होता है, जहाँ सीएफओ पूंजी का सटीक मूल्य माप सकते हैं। ऐसा नहीं है कि इनमें से कोई भी बात बुरी या गलत है। बात यह है कि ये जानने से कि क्या करना है, आपको ये पता नहीं चलता कि जब आप ऐसा करने की कोशिश करेंगे तो आपके दिमाग में क्या कुछ होगा। दो विषय ऐसे हैं जो सभी को प्रभावित करते हैं, फिर चाहे आप उनमें दिलचस्पी रखते हों या नहीं, स्वास्थ्य और धन। स्वास्थ्य सेवा उद्योग आधुनिक विज्ञान की एक विजय है, जिससे विश्व भर में आयु संभाव्यता बढ़ रही है। वैज्ञानिक आविष्कारों ने मानव शरीर के क्रिया संबंधी डॉक्टरों के पुराने विचारों को पलट कर रख दिया है और इसके कारण वस्तुतः सभी अधिक स्वस्थ हैं। धन उद्योग, निवेश, व्यक्तिगत वित्त, व्यवसाय, आयोजन, ये अलग अलग ही कहानी है। वित्त ने पिछले दो दशकों में विश्वविद्यालयों से सबसे ज़्यादा होशियार दिमाग वालों को बटोरा है। एक दशक पहले प्रिंसटन स्कूल ऑफ इंजीनियरिंग में फाइनेंशियल इंजीनियरिंग सबसे लोकप्रिय मुख्य विषय था। क्या ये इस बात का प्रमाण है कि इससे हम बेहतर निवेशक बनते हैं? मुझे तो ऐसा नहीं लगता। वर्षों की सामूहिक प्रयत्न युक्त विधि से हमने बेहतर किसान, कुशल प्लम्बर और विकसित रसायनज्ञ बनाना सीखा है। लेकिन क्या प्रयत्न त्रुटि विधि से हम अपने व्यक्तिगत वित्त में बेहतर होना सिखाया है? क्या ऋण में डूबने से हमारी संभावना कम हुई है? या फिर क्या हम बुरे दिनों के लिए बचत करने के लिए अधिक योग्य हैं या सेवानिवृत्त होने को अधिक तैयार हैं? या फिर धन दौलत हमारे सुख के लिए क्या क्या करती है और क्या नहीं करती? क्या इस बारे में हमारे विचार यथार्थवादी हैं? मैंने तो इन बातों का कोई दमदार प्रमाण नहीं देखा। मेरे अनुसार ऐसा होने का कारण यह है कि हम धन दौलत के बारे में जो सोचते हैं और सीखते हैं वो बिल्कुल उसी प्रकार है जैसे हम भौतिक विज्ञान सीखते हैं और न कि मनोविज्ञान की तरह। और ये मेरे लिए उतना ही दिलचस्प है जितना आवश्यक। पैसा हर जगह है, यह हम सबको प्रभावित करता है और हम में से अधिकांश को भ्रमित भी। हर कोई पैसे के बारे में कुछ अलग ही ढंग से सोचता है। ये हमें ऐसे सबक सिखाता है जो हमारे जीवन के कई पहलुओं में लागू होते हैं, जैसे जोखिम उठाना, आत्मविश्वास और सुख। कुछ विषय ऐसे हैं जो ये जानने और समझने के लिए अधिक शक्तिशाली आवर्धक लेंस प्रदान करते हैं कि लोग जिस प्रकार पैसे के प्रति आचरण करते हैं वे आखिर ऐसा क्यों करते हैं। ये पृथ्वी पर सबसे बड़े प्रदर्शनों में से एक है। धन दौलत के मनोविज्ञान के प्रति मेरा स्वयं का अभिमूल्यन इस विषय पर एक दशक से भी अधिक लेखन के द्वारा विकसित हुआ है। मैंने वित्त संबंधी लेखन 2008 के शुरुआती दिनों में आरंभ किया। ये एक वित्तीय संकट का भोर काल था और 80 वर्षों की सबसे बुरी मंदी। ये लिखने के लिए कि क्या हो रहा है, मेरे लिए समझना आवश्यक था कि आखिर क्या हो रहा था। लेकिन इस वित्तीय संकट के बाद सबसे पहली चीज़ जो मैंने सीखी वो ये थी कि कोई भी यथार्थ रूप से नहीं बता सकता था कि क्या हुआ और क्यों और इसे लेकर क्या कर सकते थे। बात तो दूर की थी, हर अच्छे स्पष्टीकरण के लिए उतना ही विश्वसनीय खंडन भी था। इंजीनियर किसी पुल के ढहने का कारण बता सकते हैं क्योंकि इस बात पर सहमति है, और अगर किसी हिस्से में एक निश्चित मात्रा में बल डाला जाए तो वो हिस्सा टूटेगा। भौतिक विज्ञान विवादास्पद नहीं होता, वो नियमों से चलता है। वित्त अलग है, ये लोगों के आचरण से चलता है, और मैं कैसा व्यवहार करता हूँ ये मेरे लिए सही हो सकता है, पर फिर भी आपको मूर्खतापूर्ण लग सकता है। वित्तीय संकट के बारे में जितना मैंने पढ़ा और लिखा, उतना ही मुझे एहसास हुआ कि आप इसे वित्त के बजाय मनोविज्ञान और इतिहास के लेंस के द्वारा बेहतर समझ सकते हैं। ये समझने के लिए कि लोग ऋण में क्यों डूब जाते हैं, आपको ब्याज दर का अध्ययन करने की आवश्यकता नहीं है। आवश्यकता ये है कि आप लालच, असुरक्षा और आशावादी के इतिहास का अध्ययन करें, ये जानने के लिए कि निवेशक बियर मार्केट के तल पर क्यों बेच देते हैं। आपको भविष्य के अपेक्षित रिटर्न का गणित समझने की आवश्यकता नहीं। आवश्यकता यह है कि आप उस व्यथा के बारे में सोचें जो आपने अपने परिवार की देखकर की होगी, और यदि आपके निवेश उनके भविष्य को खतरे में डाल रहे हों। मुझे वोल्टेयर का यह अवलोकन बिल्कुल पसंद है कि इतिहास कभी खुद को नहीं दोहराता, मनुष्य हमेशा दोहराता है। पैसे को लेकर हमारा आचरण कैसा है, ये इस बात पर बहुत अच्छे से लागू होता है। 2018 में मैंने उन 20 सबसे महत्वपूर्ण खामियों, पूर्वाग्रह और बुरे व्यवहार के कारणों को रेखांकित करते हुए एक रिपोर्ट लिखी, जिन्हें मैंने धन संबंधी लेन देन में लोगों को प्रभावित करते देखा है। इसका शीर्षक धन संपत्ति का मनोविज्ञान था और लगभग 10 लाख से भी अधिक लोगों ने इसे पढ़ा। ये किताब ने इस विषय का और गहराई से अवलोकन किया है। रिपोर्ट में से कुछ लघु पैसेज बिना बदलाव के दिए गए हैं। आपके हाथ में फ़िलहाल ये 20 अध्याय हैं, जिनमें से हर एक मेरे अनुसार धन संपत्ति के मनोविज्ञान की सबसे महत्वपूर्ण और प्रति अंत प्रज्ञात्मक विशेषताओं का वर्णन करता है। सभी अध्याय एक मूल विषय के इर्द गिर्द घूमते हैं, लेकिन साथ ही अपना एक अस्तित्व भी रखते हैं और स्वतंत्र रूप से भी पढ़े जा सकते हैं। ये एक लंबी किताब नहीं है। आपका स्वागत है। अधिकतर पाठक उन पुस्तकों को समाप्त नहीं कर पाते जिन्हें वे आरंभ करना चाहते हैं, क्योंकि अधिकांश इकलौते विषयों को 300 पृष्ठों के विवरण की आवश्यकता नहीं होती। इसके बदले मैं 20 लघु बिंदु लिखना पसंद करूंगा जिन्हें आप समाप्त कर सकें, बजाय एक लंबी किताब के जिसे आप बीच में छोड़ दें। और अब हम आगे बढ़ते हैं।
अध्याय एक, कोई भी मूर्ख नहीं है। धन के साथ आपके व्यक्तिगत अनुभव, संसार में क्या हुआ, शायद उसका 0.000000001% मात्र है, लेकिन आपके विचार अनुसार संसार कैसे चलता है उसका 80% है। मैं आपको एक समस्या के बारे में बताना चाहूँगा। इसे जानकर आप अपने पैसों के साथ क्या करते हैं इस बारे में बेहतर महसूस करेंगे, और दूसरे अपने पैसे के साथ क्या करते हैं इस बारे में कम आलोचनात्मक। लोग पैसे के साथ कुछ मूर्खतापूर्ण हरकतें ज़रूर करते हैं, लेकिन कोई भी मूर्ख नहीं है। बात असल में ये है, अलग-अलग पीढ़ियों के लोग जिनका पालन पोषण करने वाले माता-पिता की आय अलग है, जीवन मूल्य अलग है, जो विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में अलग-अलग अर्थव्यवस्था में जन्मे, जिन्होंने अलग-अलग जॉब मार्केट में विविध प्रकार के प्रोत्साहन और भाग्य का अनुभव किया, वे एक दूसरे से बहुत अलग-अलग पाठ सीखते हैं। दुनिया कैसे चलती है इस बारे में हर किसी का अपना ही अनुभव होता है, और जो आपने अनुभव किया है वो कहीं अधिक प्रभावशाली है उसके मुकाबले जो आप किसी और से सुनते या सीखते हैं। इसलिए हम सब, आप, मैं और हर व्यक्ति धन दौलत कैसे काम करती है इससे संबंधी अपने मूल्यों के सहारे अपना जीवन गुजारते हैं, और अलग-अलग लोगों के लिए इन मूल्यों की ज़मीन आसमान का फ़र्क हो सकता है। जो आपको मूर्खतापूर्ण लगे वो मेरे लिए मायने रख सकता है। जो व्यक्ति गरीबी में पला बढ़ा वह जोखिम और प्रतिफल के बारे में जैसे सोचता है, एक समृद्ध बैंकर की संतान चाहे वैसे तो न सोच पाए। एक व्यक्ति जो ऐसे समय में पला बढ़ा जब मुद्रास्फीति की दर अधिक थी, उसने वह अनुभव किया जो वह व्यक्ति नहीं करना पड़ा जो स्थिर कीमतों के बीच पला बढ़ा। एक स्टॉक ब्रोकर जिसने महामंदी में अपना सब कुछ गंवा दिया, उसने जो अनुभव किया 1990 के दशक के वैभव के काम वाला एक तकनीकी कर्मचारी उसकी कल्पना भी नहीं कर सकता। एक ऑस्ट्रेलियन जिसने 30 वर्षों में कोई आर्थिक मंदी नहीं देखी, उसने कुछ ऐसा अनुभव नहीं किया जो किसी अमेरिकी नागरिक ने कभी नहीं किया। बस इतना ही नहीं, अनुभवों की यह सूची असंख्य है। आप धन दौलत के बारे में कुछ ऐसा जानते हैं जो मैं नहीं जानता, और इसका विपरीत भी उतना ही सच है। जिन धारणाओं, उद्देश्यों, पूर्वानुमानों के लिए आप अपना जीवन जीते हैं वो मुझसे अलग हो सकता है। ऐसा इसलिए नहीं है कि हम में से एक दूसरे के अधिक होशियार हैं या अधिक जानकारी रखते हैं। ऐसा इसलिए कि हमारे जीवन अलग हैं, जो हमारे विविध और बराबरी के ठोस अनुभवों से रचे हैं। धन के साथ आपके व्यक्तिगत अनुभव, संसार में क्या हुआ, शायद उसका 0.0000001% मात्र है, लेकिन आपके विचार अनुसार संसार कैसे चलता है उसका 80% है।
इसलिए समान रूप से होशियार लोग इस बात पर बहस कर सकते हैं कि मंदी कैसे और क्यों होती है, आपको निवेश कैसे करना चाहिए, आपको किसे प्राथमिकता देनी चाहिए, कितना जोखिम उठाना चाहिए आदि। 1930 के अमेरिका पराखी अपनी किताब में फ्रेडरिक लुइस एलन ने लिखा कि महामंदी ने लाखों अमेरिकियों को उनके शेष जीवन काल के लिए अंदरूनी तौर पर प्रभावित किया है, लेकिन अनुभवों में काफ़ी विभिन्नता थी। 25 वर्ष बाद जब जॉन एफ कैनेडी राष्ट्रपति चुनाव लड़ रहे थे, एक रिपोर्टर ने उनसे पूछा कि उन्हें महामंदी के बारे में क्या याद है। उन्होंने टिप्पणी की, मुझे महामंदी के बारे में कोई प्रत्यक्ष जानकारी नहीं। मेरा परिवार दुनिया के सबसे धनी परिवारों में से एक था और उस समय काफ़ी था। हमारे पास बड़े घर, नौकर चाकर थे और हम खूब घुमा फिरा करते थे। जो चीज़ मैंने प्रत्यक्ष रूप से देखी है वो बस ये थी कि मेरे पिता ने कुछ और मालियों को सिर्फ इसलिए काम पर रखा था कि उन्हें नौकरी मिल जाए जिससे वे अपना पेट भर सकें। मुझे महामंदी के बारे में कुछ पता नहीं था जब तक मैंने हार्वर्ड में इसके बारे में नहीं पढ़ा। ये 1960 के चुनाव का एक मुख्य मुद्दा था। लोगों को लगा कि कैसे कोई ऐसा व्यक्ति अर्थव्यवस्था की बागडोर संभाल सकता था जिसे पिछली पीढ़ी के सबसे बड़े आर्थिक वृत्तांत की कोई जानकारी ही नहीं थी। इसका क्षतिपूर्ण काफ़ी हद तक जे एफ के के द्वितीय विश्व युद्ध में अनुभव के द्वारा हो गया। यह पिछली पीढ़ी में व्यापक एक दूसरा भावनात्मक अनुभव था जो उनके मुख्य प्रतिद्वंदी हुबर्ट हम्फरे के पास नहीं था। हमारे सामने चुनौती यह है कि अध्ययन या ग्रहणशीलता की कोई भी मात्रा भय और अनिश्चितता की शक्ति को उत्पन्न नहीं कर सकते। मैं इस बारे में पढ़ सकता हूँ कि महामंदी में अपना सब कुछ गंवा देना कैसा रहा होगा, लेकिन मेरे मन में उन लोगों की तरह भावनात्मक घाव नहीं है जिन्होंने वास्तव में ये अनुभव किया, और कोई ऐसा व्यक्ति नहीं जिसने यह सब अनुभव किया हो ये नहीं समझ सकता कि मेरे जैसा व्यक्ति स्टॉक्स खरीद कर रखने जैसे विषय में असावधान कैसे हो सकता है। हम दुनिया को बिल्कुल अलग नज़रिए से देखते हैं। स्प्रेडशीट बड़ी स्टॉक मार्केट गिरावटों की ऐतिहासिक आवृत्ति का मॉडल पेश कर सकती है, लेकिन स्प्रेडशीट उस भावना का मॉडल पेश नहीं कर सकती जो आप घर पहुंचकर अपने बच्चों की ओर देखकर सोचते हुए अनुभव करेंगे कि आपने ऐसी गलती की है जिसे उसके जीवन प्रभावित हो सकता है। इतिहास पढ़ने से आपको ये ज़रूर लगता है कि आप कुछ जानते हैं, लेकिन जब तक आपने उसे न जिया हो और उसके नतीजों को व्यक्तिगत तौर पर महसूस न किया हो, आप उसे इतना नहीं समझ पाएंगे जिससे आपके व्यवहार में बदलाव आ सके। हम सबको लगता है कि हम जानते हैं कि दुनिया कैसे चलती है, लेकिन हम सब ने इसके एक तिनके मात्र का ही अनुभव किया है। जैसा कि निवेशक बैटनिक कहते हैं, कुछ सबक ऐसे होते हैं जिन्हें समझाने से पहले हमें उनका अनुभव करना आवश्यक है, और हम सब किसी न किसी तरह इसके शिकार में हैं।
2006 में National Bureau of Economic Research के अर्थशास्त्री अल्राइक मैगमेलियर और स्टीफन नेगल ने सर्वे ऑफ कंज्यूमर फाइनेंस के 50 वर्ष के कार्य का अनुभव किया, जिसे अमेरिकी लोग अपने पैसे के साथ क्या करते हैं, इस विषय पर विस्तृत जानकारी थी। परिकल्पना के अनुसार लोगों को अपने निवेश संबंधी निर्णय अपने लक्ष्यों और उस समय में उपलब्ध निवेश विकल्पों के अनुसार लेने चाहिए, लेकिन लोग ऐसा नहीं करते। अर्थशास्त्रियों ने पाया कि लोगों के जीवन भर में निवेश निर्णय उनके उन अनुभवों से दृढ़तापूर्वक जुड़े होते हैं जो उन्होंने अपने जीवन काल में देखे, मुख्यतः शुरुआती वयस्कता में। अगर आप ऐसे समय में बड़े हुए जब मुद्रास्फीति की दर अधिक थी, तो आपने आगे जाकर अपना पैसा बॉन्ड में कम निवेश किया, उनके मुकाबले जो कम मुद्रास्फीति में समय में पले बढ़े। यदि आप ऐसे समय में पले बढ़े जब स्टॉक मार्केट मजबूत था, तो आपने आगे जाकर अपना पैसा बॉन्ड में अधिक निवेश किया, उनके मुकाबले जो स्टॉक मार्केट कमज़ोर होने के समय में पले बढ़े। अर्थशास्त्रियों ने लिखा, हमारी खोज दर्शाती है कि एक निवेशक की जोखिम उठाने की स्वेच्छा उसके व्यक्तिगत इतिहास पर निर्भर करती है, न तो बुद्धिमत्ता, न शिक्षा और न ही परिष्करण, मात्र संयोग की आप कब और कहाँ जन्मे। फाइनेंशियल टाइम्स ने 2019 में प्रसिद्ध बॉन्ड मैनेजर बिल ग्रोस को साक्षात्कार किया। ग्रोस मानते हैं कि आज वे जहाँ हैं वहाँ नहीं होते अगर वे एक दशक पहले या बाद जन्मे होते, लेख का कहना था। ग्रॉस के करियर ने ढहती ब्याज दरों के साथ अच्छा मेल खाया, जिससे बॉन्ड की कीमतों का अनुवाद मिल गया। इस तरह की घटनाओं से न सिर्फ आपको मिलने वाले अवसर प्रभावित होते हैं, इससे जब वे अवसर आपकी ओर आते हैं तो उन अवसरों के बारे में आपकी सोच भी प्रभावित होती है। ग्रोस के लिए बॉन्ड पैसा बनाने की मशीन के समान थे। उनके पिता की पीढ़ी के लिए जो मुद्रास्फीति की ऊंची दर के समय बड़े हुए और उसे झेला, बॉन्ड धन भस्मक प्रतीत होंगे। धन दौलत को लेकर लोगों के अनुभव में जो अंतर है वो छोटा नहीं है, उन लोगों के बीच भी जहां आपको ये अनुभव एक जैसे लगे। अब स्टॉक को ही ले लीजिए। अगर आपका जन्म 1970 में हुआ, आपकी किशोरावस्था और युवावस्था के समय एस एंड पी 500 लगभग 10 गुना बढ़ा, मुद्रास्फीति समाइज होकर ये एक अद्भुत प्रतिफल है। अगर आपका जन्म 1950 में हुआ तो मार्केट आपकी किशोरावस्था और युवावस्था के समय मुद्रास्फीति समाइज होकर कहीं भी नहीं गया। लोगों के ये दो अलग समूह अपने जन्म का वर्ष अलग होने के कारण स्टॉक मार्केट को लेकर विविध दृष्टिकोण के साथ अपना जीवन गुजारते हैं। या मुद्रास्फीति। अगर आपका जन्म 1960 में अमेरिका में हुआ, आपकी किशोरावस्था और युवावस्था के समय जब आपने युवा संवेदनशील वर्षों में अर्थव्यवस्था के ज्ञान का आधार विकसित कर रहे थे, मुद्रास्फीति ने कीमतें तीन गुना बढ़ा दी। ये बहुत होता है। आपको गैस लाइनें और वेतन याद रहते हैं। वेतन जो पिछली बार के मुकाबले और कम दिन चलता है। लेकिन यदि आपका जन्म 1990 में हुआ, आपके पूरे जीवन में मुद्रास्फीति की दर इतनी कम रही कि शायद कभी इसके विचार छूकर भी न गुजरा हो। अमेरिका का राष्ट्रव्यापी बेरोजगार नवंबर 2009 में 10 प्रतिशत था, लेकिन 16 से 19 वर्ष के अफ्रीकी अमेरिकी किशोरों के बीच बेरोजगार दर 49 परसेंट थी। 45 वर्ष से अधिक आयु की कोकेशियन महिलाएँ जिनके पास कॉलेज डिग्री थी, उनके लिए यह दर 4 प्रतिशत थी। जर्मनी और जापान में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान स्थानीय स्टॉक मार्केट के पूरी तरह सफाया हो गया। पूरे क्षेत्र बमबारी से नष्ट हो गए थे। युद्ध के अंत में जर्मन खेतों में माल इतना ही अनाज उत्पन्न हो पा रहा था कि देश के नागरिक प्रतिदिन 1000 कैलोरी का उपयोग कर सकें। अब इसकी तुलना यूएसए करें, जहां स्टॉक मार्केट 1941 से 1945 के बीच दो गुना से भी अधिक बढ़ गया और वहां की अर्थव्यवस्था पिछले दो दशकों में सबसे दृढ़ हो गई। इन दोनों समूहों के सदस्यों की कोई ऐसी उपेक्षा नहीं कर सकता कि वे अपना जीवन मुद्रास्फीति के बारे में एक समान दृष्टिकोण के साथ बिताएंगे या फिर स्टॉक मार्केट या बेरोजगार या आमतौर पर पैसे के बारे में। किसी को भी उनसे वित्तीय जानकारी पर समान रूप से प्रतिक्रिया करने की अपेक्षा नहीं करनी चाहिए। किसी को भी ऐसा नहीं मानना चाहिए कि वे समान प्रेरकों से प्रभावित होते हैं। किसी को भी अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि वे एक समान स्रोत से मिलने वाली सलाह पर विश्वास करेंगे। क्या मायने रखता है, क्या बहुमूल्य है, आगे क्या होने वाला है और आगे बढ़ने का सबसे अच्छा रास्ता कौन सा है। किसी को भी ऐसी अपेक्षा नहीं करनी चाहिए कि वे इन सब विषयों पर एक दूसरे से सहमत होंगे। धन दौलत को लेकर उनकी धारणाएं अलग अलग दुनिया में विकसित हुई और जब ऐसा होता है, धन को लेकर जो धारणा एक समूह का घोर लेगी वो दूसरे के लिए पूरी तरह से मायने रख सकती है। कुछ साल पहले द न्यूयॉर्क टाइम्स ने महाकाय ताइवानी इलेक्ट्रॉनिक्स निर्माता फॉक्सकॉन की कार्य परिस्थितियों का एक वृतांत किया। परिस्थितियां अक्सर घोर होती हैं। पाठक उचित रूप से नाराज थे, लेकिन इस कहानी पर एक दिलचस्प प्रतिक्रिया एक चाइनीज कर्मी के भांजे की ओर से आई, जिसने comment सेक्शन में लिखा था, मेरी आंटी ने कई साल वहां काम किया, जिसे अमेरिकी स्वेटशॉप यानी शोषण करने वाली दुकान कहते हैं। ये बहुत मेहनत का काम था, लंबे समय कम मेहनताना, खराब कार्य परिस्थितियां। क्या आप जानते हैं कि वहां काम करने से पहले मेरी आंटी क्या करती थी? वो एक वैश्या थी।
उस पुरानी जीवन शैली की तुलना में वो एक स्वेट शॉप में काम करने के विचार मेरे अनुसार सुधार है। मैं जानता हूँ कि मेरी आंटी कुछ चिल्लर के लिए कई पुरुषों द्वारा अपने शरीर का शोषण करने के बजाय कुछ डॉलर के लिए किसी दृढ़ पूंजीपति मालिक के हाथों शोषित होना पसंद करेगी। इसलिए मैं बहुत से अमेरिकियों की सोच से नाराज़ हूँ। हमारे पास पश्चिम वासियों जैसे अवसर नहीं हैं। हमारी सरकारी संरचना अलग है, ये देश अलग है। हाँ, फैक्ट्री के काम में कड़ी मेहनत लगती है। क्या ये बेहतर हो सकता है? हाँ, लेकिन सिर्फ तब जब आप इस तरह के अमेरिकी नौकरियों की तुलना करें। मुझे पता नहीं इसका मतलब क्या निकाला जाए। मेरा एक हिस्सा इसका तीक्ष्ण रूप से विरोध करना चाहता है, लेकिन मेरा एक और हिस्सा समझना चाहता है। लेकिन मुख्यतः ये एक उदाहरण है कि किस प्रकार अलग अलग अनुभव किसी विषय पर इतनी विविध धारणाओं को जन्म देते हैं कि एक गुट को सहेज ही लगता है और सब श्वेत या श्याम होना चाहिए। धन दौलत को लेकर जब भी कोई लोग निर्णय लेते हैं, उस क्षण में उपलब्ध जानकारी को अपने अद्वितीय दिमागी मॉडल में डालते हैं जो उन्हें यह बताता है दुनिया कैसे चलती है और इसके आधार पर उस निर्णय को उचित ठहराते हैं। वे लोग अपनी जानकारी में गलत हो सकते हैं, उनकी जानकारी अधूरी हो सकती है, वे गणित में अनिपुण हो सकते हैं, वे विभत्स मार्केटिंग में बातों में आगे आ सकते हैं, या हो सकता है कि उन्हें अंदाज़ा ही ना हो कि वे क्या कर रहे हैं। वे अपने काम के नतीजों को गलत तरह से आंक सकते हैं। ओह, क्या ऐसा नहीं हो सकता? लेकिन वो हर निर्णय जो लोग लेते हैं उनके लिए मायने रखता है और उनके अनुसार सभी आवश्यक पहलुओं की पूर्ति करता है। वे खुद को एक ऐसी कहानी सुनाते हैं जिसमें वे क्या कर रहे हैं और क्यों इसका वर्णन होता है, और ये कहानी उनके खुद के अद्वितीय अनुभव से रचित होती है। एक साधारण सा उदाहरण लीजिए, लॉटरी के टिकट। अमेरिकी लोग फिल्मों, वीडियो गेम, संगीत, खेलकूद प्रतिस्पर्धा, किताबों के कुल खर्च से अधिक पैसा उन पर खर्च करते हैं। और उन्हें कौन खरीदता है? मुख्यतः गरीब लोग। यूएसए में न्यूनतम आय परिवार प्रतिवर्ष औसतन 412 डॉलर लोटो टिकट पर खर्च करते हैं, जो उच्चतम आय परिवारों से चार गुना अधिक है। 40 प्रतिशत अमरीकी आपदा के समय 400 डॉलर नहीं जुटा पाते, जिसका अर्थ यह है कि वे लोगों को लॉटरी के टिकट के लिए 400 डॉलर खर्च करते हैं। ये सामान्यतः वही लोग हैं जो कहते हैं कि आपदा के समय वे 400 डॉलर का प्रबंध नहीं कर सकते। वे अपने सुरक्षा तंत्र में ऐसे संयोग के लिए नष्ट कर रहे हैं जिसके सच होने की संभावना बस लाखों में एक है। ये मुझे मूर्खतापूर्ण लगता है, शायद आपको भी मूर्खतापूर्ण लगे, लेकिन मैं न्यूनतम आय परिवार में से नहीं हूँ और शायद आप भी नहीं। इसलिए हम में से काफ़ी लोगों के लिए समझना कठिन है कि न्यूनतम आय लॉटरी टिकट खरीदारों के अवचेतन मन में क्या तर्क चलता है।
अगर थोड़ा जोर डालें तो आप कल्पना कर सकेंगे कि ये कुछ इस प्रकार होगा। हम एक पगार से दूसरी पगार के बीच किस तरह जीते हैं और बचत की तो दूर तक भी संभावना नहीं है। अच्छे वेतन की नौकरी मिलने की भी कोई संभावना नहीं। हम छुट्टियां मनाने नहीं जा सकते और न ही नई कार, स्वास्थ्य बीमा या सुरक्षित इलाके में घर का इंतजाम कर सकते हैं। हम बिना कमर तोड़ने वाले ऋण के अपने बच्चों को कॉलेज में भर्ती नहीं करा सकते। आप में से जो लोग वित्त संबंधी किताबें पढ़ते हैं, आपके पास सब कुछ या तो पहले से है या उसे पाने की अच्छी संभावना है जो हमारे पास नहीं हो सकता। लॉटरी टिकट खरीदना ही हमारे जीवन का वो पल है जब हम ठोस रूप से वो सब पाने का सपना देख सकते हैं जो आपके पास है और जिसे आप महत्व नहीं देते। हम एक सपने की कीमत चुका रहे हैं और आप ये नहीं समझ सकते क्योंकि आप पहले से एक सपना जी रहे हैं और इसलिए हम आपसे ज़्यादा लॉटरी के टिकट खरीदते हैं। आपको इस तर्क से सहमत होने की आवश्यकता नहीं। जब आप दिवालिया हो, लॉटो टिकट खरीदना बुरा विचार ही है, लेकिन मैं समझ सकता हूँ कि लॉटो टिकट की बिक्री क्यों चलती रहती है और ये विचार आप जो कर रहे हैं वो मूर्खतापूर्ण है, लेकिन मैं समझ सकता हूँ कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं। इससे हमारे कई वित्त संबंधी निर्णयों के आधार का अनावरण होता है। कुछ लोग वित्तीय निर्णय पूर्ण रूप से एक स्प्रेडशीट के द्वारा करते हैं। वे खाने की मेज पर या कंपनी के किसी मीटिंग में उन्हें बनाते हैं। ऐसे स्थान जहां व्यक्तिगत इतिहास, संसार के प्रति आपका अद्वितीय दृष्टिकोण, अहंकार, अभिमान, मार्केटिंग और विचित्र प्रेरक एक साथ मिलकर एक वृतांत बनाते हैं जो आपके लिए काम करता हो। एक अन्य पहलू जो ये स्पष्ट करने में सहायता करता है कि वित्तीय निर्णय क्यों इतने कठिन होते हैं और क्यों इसमें इतना दुराचार होता है, वो ये समझना है कि ये विषय काफ़ी नया है। धन दौलत तो काफ़ी समय से हमारे चारों ओर हैं। ऐसा माना जाता है कि लीडिया, जो अब तुर्की का भाग है, वहाँ के राजा एलिएटस ने 600 ईस्वी पूर्व में पहली आधिकारिक मुद्रा बनाई थी। लेकिन वित्तीय निर्णयों का आधुनिक आधार बचत और निवेश ऐसी संधारणाओं पर आधारित है जो अभी नवजात है। अब सेवानिवृत्ति को ही लीजिए। 2018 के अंत में यूएसए के सेवानिवृत्त खातों में 27 डॉलर ट्रिलियन की राशि थी, जिसके अनुसार ये आम निवेशकों की बचत और निवेश निर्णयों का मुख्य चालक था। लेकिन सेवानिवृत्त होने की पूरी संधारणा अधिक से अधिक दो पीढ़ी पुरानी है। द्वितीय विश्व युद्ध के पहले अधिकांश अमेरिकी अपनी मृत्यु तक काम किया करते थे। यह अपेक्षा भी थी कि और वास्तविकता भी थी। 1940 तक पैंसठ वर्ष और और उससे अधिक आयु के पुरुषों की श्रमिक वर्ग में भागीदारी दर 50 प्रतिशत थी। सामाजिक सुरक्षा ने इसे बदलने का प्रयास किया, लेकिन इसके शुरुआती लाभ एक समुचित पेंशन की तुलना में कुछ खास नहीं थे।
जब इडा में फुलर ने 1940 में अपना पहला सामाजिक सुरक्षा चेक कैश कराया, उसका मूल्य 22.54 डॉलर था। ये मुद्रास्फीति से समायोजित होकर 14 डॉलर 1980 तक पहुँचने के बाद ही सेवानिवृत्त लोगों के लिए औसत सामाजिक सुरक्षा चेक बढ़कर 1000 डॉलर प्रति माह हुआ। मुद्रास्फीति से समायोजित होने के बाद सेंसस ब्यूरो के अनुसार पैंसठ वर्ष से अधिक आयु के एक चौथाई अमेरिकी 1960 दशक के अंत तक गरीबी में जी रहे थे। एक सी एक प्रचित अवधारणा है कि सभी को निजी पेंशन मिली करती थी, लेकिन यह बेतहाशा रूप से अतिशयोक्तिपूर्ण है। एम्प्लॉय बेनिफिट रिसर्च इंस्टीट्यूट के अनुसार पैंसठ वर्षीय और उससे अधिक आयु के लोगों में सिर्फ एक चौथाई को 1975 में पेंशन आय मिला करती थी। उस भाग्यशाली अल्पसंख्यक वर्ग में घरेलू आय का मात्र 15 प्रतिशत पेंशन से आता था। 1955 में न्यूयॉर्क टाइम्स ने सेवानिवृत्त होने की बढ़ती लालसा और संतत असमर्थता के बारे में लिखा। एक पुरानी कहावत जो अलग तरह से व्यक्त करे तो सेवानिवृत्ति के बारे में सभी बात करते हैं, लेकिन बहुत कम इसके बारे में बहुत कुछ करते हैं। 1980 तक यह धारणा सुदृढ़ नहीं हुई थी कि हर कोई सेवानिवृत्ति के योग्य है और हर किसी को एक गरिमापूर्ण सेवानिवृत्ति मिलनी चाहिए, और तब से लेकर उस गरिमापूर्ण सेवानिवृत्ति को पाने का उपाय यही उपेक्षा कर रहा है कि हर कोई अपनी खुद की आय से बचत करके उसे निवेश करे। मैं फिर से दोहराना चाहूँगा कि यह विचार कितना नया है। 401 के अमेरिकी सेवानिवृत्ति के माध्यम से बचत माध्यम का आधार 1978 तक अस्तित्व में नहीं था। रोथ आईआरए 1968 तक नहीं जन्मा था। अगर ये व्यक्ति होता तो अब तक मुश्किल से मद्यपान करने की आयु तक पहुँचा होता। किसी को भी इससे अचरज नहीं होना चाहिए कि हम में से काफ़ी लोग सेवानिवृत्ति के लिए बचत और निवेश में अच्छे नहीं हैं। हम मूर्ख नहीं हैं, हम सब बस नौसिखिए हैं। कॉलेज के लिए बस भी यही लागू होता है। 25 वर्ष से अधिक आयु के अमरीकियों में स्नातक डिग्री रखने वालों की संख्या 1940 में 20 में से एक से भी कम के मुकाबले 2015 में 4 में से एक तक पहुँच चुकी है। इस समय के दौरान औसत कॉलेज ट्यूशन में मुद्रास्फीति से समायोजित होकर लगभग 4 गुना की बढ़ोतरी हुई। कुछ इतना बड़ा और महत्वपूर्ण जिसने इतने कम समय में समाज को इतने गंभीर रूप से प्रभावित किया है, उससे पता चलता है कि उदाहरण के तौर पर पिछले 20 वर्षों में लोगों ने विद्यार्थी ऋण को लेकर कितने खराब निर्णय क्यों लिए हैं। हमारे पास दशकों का एकत्रित अनुभव नहीं है जिससे हम सीखने का प्रयत्न मात्र भी कर सकें। हम बस जुगाड़ करके काम चला रहे हैं। सूचकांक कोष पर भी यह लागू होता है, जिसे शुरू हुए अभी 50 वर्ष भी पूरे नहीं हुए। बचाव कोष का भी यही हाल है, जो अब के 25 वर्षों पहले तक शुरू की नहीं हुए थे।
यहाँ तक कि उपभोक्ता ऋण का व्यापक प्रयोग, जैसे बंधक, क्रेडिट कार्ड और कार लोन द्वितीय विश्व युद्ध के बाद तक भी शुरू नहीं हुए थे, जब तक जीआई बिल ने लाखों अमेरिकी नागरिकों के लिए ऋण लेना आसान नहीं किया। कुत्तों को दस हज़ार वर्ष पहले तक पालतू बनाया गया था, लेकिन वे अपने प्रचंड पूर्वजों का कुछ बर्ताव अब तक बनाए रखे हैं। और हम, जिन्हें आधुनिक वित्त सिस्टम में मात्र 20 से 50 वर्ष का अनुभव है और फिर भी बखूबी अनुकूलित होने की आशा करते हैं, एक ऐसे विषय के लिए जो भावना बनाम तथ्य से इतना प्रभावित है, ये एक समस्या है। और इससे ये समझने में मदद मिलती है कि हम हमेशा धन दौलत के साथ वैसा क्यों नहीं करते जैसा हमें करना चाहिए। हम सब पैसे के साथ कुछ मूर्खतापूर्ण कारनामे करते हैं क्योंकि हम सब इस खेल में काफ़ी नए हैं, और जो आपको मूर्खतापूर्ण लगे वो मेरे लिए मायने रख सकता है, लेकिन मूर्ख कोई भी नहीं है। हम सब अपने अद्वितीय अनुभव के कारण पर निर्णय लेते हैं और उस क्षण हमारे लिए मायने रखता है। आइए अब मैं आपको बिल गेट्स के अमीर बनने की कहानी सुनाता हूँ। अध्याय दो, भाग्य और जोखिम। कुछ भी इतना अच्छा या बुरा नहीं होता जितना वो दिखता है। भाग्य और जोखिम भाई भाई हैं। ये दोनों इस वास्तविकता का प्रमाण हैं कि जीवन में हर नतीजा व्यक्तिगत प्रयास के अलावा और अन्य ताकतों पर भी निर्भर करता है। NYU professor Scott Galloway का एक ऐसा संबंधी विचार सफलता का आकलन करते समय बहुत आवश्यक है। दोनों अपनी ही और अन्यों के साथ भी कुछ भी इतना अच्छा या बुरा नहीं होता जितना वो दिखता है। बिल गेट्स विश्व के उस एकमात्र हाई स्कूल में गए जहां कंप्यूटर था। सिएटल में कुछ ही दूर पर स्थित लेक साइड स्कूल में कंप्यूटर कैसे आया, ये कहानी अद्भुत है। बिल डूडल द्वितीय विश्व युद्ध में एक समुद्री विमान चालक थे जो बाद में हाई स्कूल में गणित और विज्ञान के अध्यापक बन गए। वे मानते थे कि किताबी ज्ञान बिना वास्तविक अनुभव के काफ़ी नहीं। वे ये भी समझते थे कि कॉलेज में पहुंचने के समय हमें कंप्यूटर की जानकारी होना आवश्यक है। स्वर्गीय माइक्रोसॉफ्ट सह संस्थापक पॉल एलन ने याद करते हुए कहा था, उन्नीस सौ अड़सठ में डूडल ने lake side school mothers club से निवेदन किया कि वे अपने वार्षिक फुटकर बिक्री से होने वाली आय लगभग तीन हज़ार डॉलर से एक टेलीटाइप मॉडल तीस कंप्यूटर लीज पर लें, जो टाइम शेयरिंग यानी कि समय सहभाजन के लिए जनरल इलेक्ट्रिक मेनफ्रेम टर्मिनल से जुड़ा हो। टाइम शेयरिंग का सिद्धांत उन्नीस सौ पैंसठ में जाकर आविष्कृत हुआ। गेट्स ने कहा, कोई निश्चित ही काफ़ी दूरदर्शी था। अधिकतर यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट स्कूलों के पास इतना अग्रवर्ती कंप्यूटर नहीं था जैसा आठवीं कक्षा में बिल गेट्स के पास था, और गेट्स का उससे बेतहाशा लगाव था। गेट्स उन्नीस सौ अड़सठ में तेरह वर्ष के थे जब वे अपने सहपाठी पॉल एलन से मिले। एलन को भी स्कूल का कंप्यूटर इस्तेमाल करने का बहुत जुनून था और दोनों मिलते ही गहरे मित्र बन गए।
लेक साइड का कंप्यूटर वहाँ के सामान्य पाठ्यक्रम का भाग नहीं था। ये एक स्वतंत्र अध्ययन कार्यक्रम था। बिल और पॉल आराम से कंप्यूटर में अपनी रचनात्मक को स्वच्छंद रूप से विचरण करने देते थे। स्कूल के बाद देर रात में या सप्ताहांत में वे शीघ्र ही कंप्यूटरिंग में माहिर हो गए। अपने ऐसे ही एक देर रात के सत्र में एलन को याद है कि गेट्स ने एक बार एक फॉर्च्यून मैगजीन दिखाते हुए कहा, तुम क्या सोचते हो, एक फॉर्च्यून 500 कंपनी चलाना कैसा लगता होगा? एलन ने कहा था कि उन्हें इस बारे में कुछ जानकारी नहीं, शायद एक दिन हमारी खुद की कंपनी कंप्यूटर कंपनी होगी। गेट्स ने कहा, अब माइक्रोसॉफ्ट का कुल मूल्य ट्रिलियन डॉलर से भी अधिक है। अब थोड़ा सा गणित तेज है। 1968 में यूएन के अनुसार विश्व में लगभग 303 मिलियन हाई स्कूल की उम्र के लोग थे। उनमें से लगभग 18 मिलियन यूएस में थे और इनमें से लगभग 2,70,000 वॉशिंगटन स्टेट में रहते थे। एक लाख से कुछ अधिक सिएटल में रहते थे और इनमें से सिर्फ 300 लेक साइड स्कूल में जाते थे। 303 मिलियन से शुरू करके 300 पर खत्म। एक मिलियन हाई स्कूल आयु के विद्यार्थियों में सिर्फ एक ने ऐसे स्कूल में पढ़ाई की जहां एक कंप्यूटर खरीदने के लिए पैसे और दूरदर्शिता का मेल था। बिल गेट्स उनमें से एक थे। गेट्स भी इसे मानने से पीछे नहीं हटे। अगर लेक साइड ना होता तो माइक्रोसॉफ्ट भी ना होता। उन्होंने 2005 की उत्तीर्ण होने वाली कक्षा को बताया। गेट्स अत्यधिक होशियार हैं और इससे भी अधिक मेहनती और अपनी किशोरावस्था में ही कंप्यूटरों को लेकर ऐसी परिकल्पना रखते थे जो अनुभवी कंप्यूटर अधिकारी भी न समझ पाए। साथ ही लेक साइड स्कूल में जाने के कारण उन्हें एक मिलियन में से एक वाली शुरुआती बढ़त भी मिली। अब मैं आपको गेट्स के मित्र केंट इवांस के बारे में बताता हूँ। उसने भाग्य के भाई जोखिम की उतनी ही शक्तिशाली मात्रा का अनुभव किया। बिल गेट्स और पॉल एलन का नाम माइक्रोसॉफ्ट की सफलता के कारण घर घर में प्रसिद्ध हो गया, लेकिन लेक साइड में इन कंप्यूटर में विलक्षण प्रतिभा संपन्न हाई स्कूल किशोरों के गुट का एक और तीसरा सदस्य था। बिल गेट्स और केंट इवांस आठवीं कक्षा में घनिष्ठ मित्र बन गए। गेट्स के कथनानुसार इवांस कक्षा में सर्वश्रेष्ठ छात्र था। दोनों हद से ज़्यादा फ़ोन पर बात किया करते थे। गेट्स ने इनसाइड बिल ब्रेन्स नामक वृत्तचित्र में याद करते हुए कहा था, मुझे अब भी केंट का फ़ोन नंबर याद है। उन्होंने कहा पाँच दो पाँच सात आठ पाँच एक। इवांस भी कंप्यूटर में उतना ही कुशल थे जितने गेट्स और एलन। लेक साइड स्कूल में एक बार कक्षा की सारणी बनाने में कठिनाई का सामना पड़ रहा था। सैकड़ों विद्यार्थियों की कक्षाओं को योजनाबद्ध करना जिससे वे अन्य कोर्स के साथ न उलझे, यह जटिलता का एक भूल भुलैया था। स्कूल ने बिल और केंट को, जो खुद बच्चे थे, ये काम सौंपा कि वे एक ऐसा कंप्यूटर प्रोग्राम बनाएं जो इस समस्या को सुलझा सके, और यह काम कर गया। और पॉल एलन के विपरीत केंट भी बिल के समान व्यावसायिक मानसिकता और अनंत महत्वाकांक्षा रखता था। केंट हमेशा अपने साथ एक बड़ा ब्रीफकेस रखता था, किसी वकील की तरह। गेट्स याद करते हुए कहते हैं, हम हमेशा योजना बनाते रहते थे कि हम भविष्य में पाँच या छः साल बाद क्या करेंगे।
क्या हमें सीईओ बनना चाहिए? हम किस प्रकार का प्रभाव बना सकते हैं? क्या हम जनरल बन जाएंगे या फिर हम राजदूत बन जाएंगे? चाहे जो भी हो, बिल और केंट जानते थे कि वे जो भी करेंगे साथ ही करेंगे। केंट के साथ अपनी दोस्ती को याद करते हुए गेट्स धीमे से चुप हो जाते हैं, लेकिन ऐसा कभी न हो सका। हाई स्कूल के पास करने से पहले एक पर्वतारोहण दुर्घटना में केंट की मृत्यु हो गई। प्रतिवर्ष यूनाइटेड स्टेट में पर्वतारोहण में लगभग तीन दर्जन लोगों की मृत्यु होती है और हाई स्कूल में एक पहाड़ पर मरने की संभावना लगभग एक मिलियन में से एक है। बिल गेट्स ने लेक साइड जाकर एक मिलियन में से एक का भाग्य पाया। केंट इवांस ने एक मिलियन में से एक का जोखिम पाया, जिसके चलते जो वो और बिल गेट्स प्राप्त करना चाहते थे वो उसे कभी पूरा नहीं कर पाया। एक जैसा बल, एक ही जैसी मात्रा, बस विपरीत दिशाएं। भाग्य और जोखिम दोनों इस वास्तविकता का प्रमाण है कि जीवन में हर नतीजा व्यक्तिगत प्रयास के परे अन्य शक्तियों पर भी निर्भर करता है। वे दोनों इतने समान हैं कि आप एक को सम्मान दिए बिना दूसरे की विश्वास नहीं रख सकते। ये दोनों इसलिए अस्तित्व रखते हैं क्योंकि संसार इतना जटिल है कि आपके सौ प्रतिशत प्रयासों से आपको सौ प्रतिशत नतीजे नहीं मिल सकते। वे बस एक ही बात से चलते हैं। आप इस खेल में सात बिलियन लोगों में से एक हैं जिसमें अनगिनत चीज़ों में फेरबदल होता रहता है। कभी-कभी आपको नियंत्रण के परे के संयोगवश परिणाम आपकी योजनाबद्ध प्रयासों से अधिक अहम सिद्ध होते हैं, लेकिन दोनों को मापना इतना कठिन है और स्वीकार करना इतना मुश्किल है कि ये अक्सर नज़रअंदाज हो जाते हैं। हर बिल गेट्स के साथ एक केंट इवांस भी मौजूद होता है जो उतना ही प्रतिभावान और प्रेरित था, किंतु जीवन के चरखे के दूसरी ओर पलट कर रह गया। यदि आप भाग्य और जोखिम को यथोचित सम्मान दें, आप पाएंगे कि वित्तीय सफलता को आंकते हुए अपनी और अन्य लोगों की कुछ भी इतना अच्छा या बुरा नहीं होता जितना वो दिखता है। कई वर्ष पहले मैंने नोबेल प्राइज़ जीतने वाले अर्थशास्त्री रॉबर्ट शिलर से पूछा, आप निवेश के बारे में ऐसा क्या जानना चाहते हैं जो हम कभी नहीं जान सकते? सफल परिणामों के भाग्य की सटीक भूमिका। उन्होंने उत्तर दिया। मुझे उत्तर पसंद आया क्योंकि कोई भी ऐसा नहीं सोचता कि वित्तीय सफलता में भाग्य की कोई अहम भूमिका नहीं है। लेकिन चूंकि भाग्य को मापना कठिन है और ये कहना अशिष्ट है कि किसी की सफलता भाग्य के कारण है, आम रवैया अक्सर यही होता है कि भाग्य को सफलता के कारक के रूप में अनदेखा कर दिया जाता है। अगर मैं कहूँ विश्व में लगभग एक बिलियन निवेशक हैं, क्या आप सोचते हैं कि इनमें से दस मुख्यतः भाग्य के कारण अरबपति बन सकते हैं? आप कहेंगे बिल्कुल। लेकिन फिर अगर मैं आपको उन निवेशकों के नाम लेने को कहूँ, उनके सामने शायद आप पीछे हट जाएंगे।
दूसरों को आंकते हुए सफलता का श्रेय भाग्य को देने से पहले आप अशिष्ट और ईर्ष्यालु दिख सकते हैं। तब भी जब हम जानते हों कि यह सच है और अपने आप को आंकते हुए सफलता का श्रेय भाग्य को देना इतना हतोत्साहित कर सकता है कि उसे महत्व देना या मानना कठिन हो जाए। अर्थशास्त्री भास्कर मजूमदार ने दर्शाया है कि कद और वजन से ज़्यादा भाइयों के बीच उनकी आय सह संबंध होती है। अगर आप अमीर और लंबे हैं, आपके भाई की अमीर होने की संभावना उसके लंबे होने की संभावना से अधिक है। मुझे लगता है कि हम में से अधिकांश लोग सहज रूप से जानते हैं कि ये बात सच है। आपकी शिक्षा की गुणवत्ता और आपके लिए जो अवसर के द्वार खुलते हैं, वे आपके माता पिता की सामाजिक, आर्थिक स्थिति से दृढ़ता से जुड़े होते हैं। लेकिन मुझे दो अमीर भाई ढूंढ के दीजिए और मैं आपको ऐसे दो आदमी दिखाऊंगा जो यह कहेंगे कि इस अध्ययन की खोज उन पर लागू नहीं होती। असफलता, जो दिवालिया होने से लेकर किसी व्यक्तिगत उद्देश्य को परिपूर्ण न कर पाना कुछ भी हो सकती है, की बराबरी के रूप में आलोचना की जाती है। क्या असफल व्यापारों ने उतनी मेहनत नहीं की जितनी करनी चाहिए थी? क्या वे निवेश से बुरे सिद्ध हुए, सोच समझकर नहीं किए गए थे? क्या निरंकुश करियर आलस के कारण होते हैं? कभी कभी हाँ, बिल्कुल, लेकिन कितना, ये जानना कठिन है। किसी भी योग्य लक्षण के अनुगमन में सफल होने की संभावना 100 प्रतिशत से कम है और जोखिम वही है जब बीच में आता है, जब आप दुर्भाग्य से इस समीकरण के दूसरी ओर जा पहुंचे। ठीक भाग्य की ही तरह वृतांत कठिन, अस्त व्यस्त और जटिल हो जाता है। यदि हम ये जानने का प्रयत्न करें कि किसी परिणाम का कितना हिस्सा सचेतन निर्णय के कारण था और कितना जोखिम के कारण। मान लीजिए मैं एक स्टॉक खरीदता हूँ और पाँच साल बाद भी वो वैसे ही वैसा रहता है। यह संभव है कि इसे खरीदने का मेरा निर्णय ही खराब था। ये भी संभव है कि मेरा निर्णय अच्छा था और मेरी पैसे बनाने की संभावना 80 प्रतिशत थी और दुर्भाग्य से मैं 20 प्रतिशत वाले अन्य छोर पर पहुंच गया। इनमें से कौन सी संभावना सही है, ये कैसे जाना जाए? क्या मैंने गलती की या फिर बस जोखिम की वास्तविकता का अनुभव किया? आंकड़ों की सहायता से ये आंकना संभव है कि कुछ निर्णय समझदारी भरे थे या नहीं, लेकिन वास्तविक संसार में दिन प्रतिदिन हम ऐसा नहीं करते। ये बिल्कुल कठिन है। हम सादी कहानियों को वरीयता देते हैं जो आसान जरूर होती है, लेकिन अक्सर बुरी तरह भ्रामक भी।